एक मित्र ने पूछा था कि क्या आत्मा का कोई वजन होता है? तो इस संदर्भ में एक बात अच्छे से समझ लेनी चाहिए कि ये जो हम आजकल सोशल मीडिया में तमाम चीज़ें पढ़ते रहते हैं, उनके बारे में हमको खोज करनी चाहिए, रिसर्च करनी चाहिए, फिर देखना चाहिए कि कुछ है तथ्य इसमें या नहीं है। और सोशल मीडिया ने एक बड़ी दुर्घटना ये की है कि तमाम ऐसी पुरानी बातें जो निरस्त कर दी गई, रिजेक्ट कर दी गई, कैंसिल हो गई, डिबंक कर दी गई, डस्टबिन में डाल दी गई, उनको भी वो चलाए रखता है। और दुर्घटना तब होती है जब कई धर्मगुरु भी ऐसी बातें कोट करने लग, लगते हैं अज्ञानतावश। अब ये आत्मा के वजन वाली जो बात है, इस पर जो मसला है वो ये है कि एक अमेरिकन फिजिशियन थे डंकन मैकडॉवेल, उन्होंने 1901 या 1901 के आसपास कभी एक प्रयोग किया था कि कुछ मरने वाले लोग, उन्होंने छह लोग लिए थे और वजन नापने का उपकरण उनके बेड में इस तरह से लगाया था कि मिनिमम छः ग्राम तक का वजन नापा जा सके। और फिर उन्होंने देखा कि जब लोग उनकी मृत्यु हुई तो छः में से एक व्यक्ति के शरीर में उनको 21 ग्राम की कमी नजर आई। तो आज भी अगर हम इसको देखें और इंटरनेट पे सर्च करें तो हमको 21 ग्राम experiment के बारे में जानकारी मिल जाएगी। तो उन्होंने इस बात पर यह निष्कर्ष निकाला कि आत्मा का वजन 21 ग्राम होता है, जो कि उसकी मृत्यु के बाद कम हो गया। अब ये थोड़ा सा विचित्र सा था, जिसको बाद में वैज्ञानिकों ने खारिज कर दिया क्योंकि इसमें कोई तथ्य नहीं था। इसमें बहुत सारी त्रुटियां हो सकती थीं, बहुत सारे त्रुटियों की संभावना थी, ये नापना और बहुत सारे पैरामीटर्स अलग हो सकते थे। बाद में कहते हैं उन्होंने कुछ कुत्तों पर भी प्रयोग किया और उनके वजन में कमी नहीं आई। तो चूंकि वो इस मान्यता में थे कि जानवरों में आत्मा नहीं होती, तो उन्होंने कहा उनमें कोई कमी नहीं आई क्योंकि आत्मा होती नहीं पशुओं में। आत्मा क्या होती है नहीं होती है, ये एक व्यक्ति की मान्यता का विषय है। तो अब ये 21 ग्राम experiment मात्र छह लोगों पर करके एक निष्कर्ष निकाल लिया गया।
जिसको बाद में भी कुछ लोगों ने इधर उधर ट्राई किया, लेकिन उसमें कोई तथ्य नहीं था, तो ऐसी बातें फिर आगे बढ़ी नहीं। जो साइंटिफिक कम्युनिटी है वो ऐसी बातों को फिर ध्यान नहीं देती। लेकिन अब एक ऐसी बात जो कभी किसी ने करी थी और जो खारिज भी हो चुकी है, जिसकी सारी त्रुटियां भी लोगों के सामने आ गईं, वो आज भी चलती चली आती है। तो लोग कोट करते हैं बड़े दावे के साथ कि वैज्ञानिक प्रयोगों में ये पाया गया था, साइंटिफिक experiment में ये पाया गया था कि आत्मा का वजन 21 ग्राम होता है। ये सब भ्रामक तथ्य हैं और प्रयोग भी कई बार बड़े अनसाइंटिफिक और खेल खिलवाड़ जैसे होते हैं, ये भी ध्यान रखना चाहिए। हमको तहकीकात करनी चाहिए, खोज करनी चाहिए किसी भी बात पर, तब किसी तथ्य को सामने रखना चाहिए। ऐसे ही एक प्रयोग और भी इसी बात के संदर्भ में अगर कहा जाए, वो भी बहुत प्रचलित है कि किसी वैज्ञानिक ने प्रयोग किया कि किसी मरते हुए व्यक्ति को कांच की पेटी में बंद किया तो आत्मा कांच तोड़कर बाहर निकल गई। अगर इसको आप खोजने जाएंगे तो कहीं ऐसा कोई experiment नहीं मिलेगा जहां कहीं ऐसा experiment किया गया हो। हैरान करने वाली बात है, ये कहानी कहां से सामने आई ये पता ही नहीं चलेगा। और आजकल अगर हॉस्पिटल्स में हम देखें, आईसीयू और जो भी ऐसे गहरे कक्ष होते हैं, वो तो पूरी तरह से सील्ड ही होते हैं, एक तरह से वेंटिलेटेड, एयर कंडीशनिंग सब उसमें चल रही होती है, तो वहां कोई टूट फूट तो नजर नहीं आती। ये एक 21 ग्राम experiment में तो किसी ने experiment किया भी था, ये इसका तथ्य मिल जाता है खोजने पर, लेकिन कांच वाल तोड़ने वाली घटना का तो कहीं कोई तथ्य मिलता भी नहीं, वो एक कहानी जैसी चीज है। कुल मिलाकर हमको इन बातों में रुचि लेनी ही क्यों है? 21 ग्राम है वजन, 50 ग्राम है वजन, इससे कोई फर्क तो पड़ना नहीं है बुद्धिमत्ता में, समझ में। हमको अपने जीवन को सही दिशा देने की तरफ बढ़ना है। आत्मा एक परिकल्पना है। कई बार जीवन को समझाने के लिए, बात को समझाने के लिए अतीत में गुरुओं ने, अतीत में ऋषियों ने, बुद्धों ने इस शब्द का उपयोग किया, तो ये शब्द अपने आप में कीमती है, उसका सम्मान करना चाहिए। जब किसी अज्ञात तथ्य को समझाने के लिए एक सुंदर शब्द का आविष्कार किया गया आत्मा, क्योंकि जीवन के रहस्य को समझाने के लिए व्यक्ति के पास कुछ था नहीं, वो कैसे समझाए? तो भारत में अगर हम देखें, ये शब्द बड़ा अच्छा आविष्कार हुआ, जिससे कुछ ऐसी बातें बताई जा सकनी संभव हुई जिनकी तरफ हम ऐसे ध्यान नहीं दे रहे थे। मूलतः जीवन की सूक्ष्मता और जीवन के अज्ञात विस्तार की तरफ इशारा करने का ये शब्द है। और जैसे जैसे हमारा ज्ञान बढ़ता जाता है, अज्ञात ज्ञात बनता जाता है और हम जीवन के अपने ज्ञान के फलक को एक विस्तार देते चले जाते हैं। तो मेरा कहना यही है कि एक साधक के लिए, एक ध्यानी के लिए ये आवश्यक है कि वो ऐसे व्यर्थ के भ्रामक ज्ञान में ना उलझे और उसमें ना कोई बात कोट करे, और कोई बात अगर वो कोट करे तो पहले उसके बारे में रिसर्च करे। अगर ऐसे तथ्यात्मक बातें कोट करनी है, जैसे कोई बिल्कुल आराम से बोल के चला जाए आत्मा का वजन 21 ग्राम होता है, वैज्ञानिक प्रयोगों में सिद्ध किया जा चुका है, तो ये बात बड़ी जड़ता वाली हो जाएगी। ऐसा कोई तथ्य नहीं है। ये प्रयोग निश्चित हुआ था, लेकिन इस प्रयोग को तभी बहुत पहले पूरी तरह से रिजेक्ट कर दिया गया था। इसमें कोई भी वैज्ञानिकता और कोई भी सही विश्लेषण की प्रक्रिया या कोई भी सही तथ्य नहीं था। तो इस तरह से हम इसको देख सकते हैं।